रतलाम जिले की नामनी थाना शेत्र में नौवर्सी बच्ची को खेत में ले जाका दुशकर्म की खटना को अंजाम देने वाले आरूपी को कॉंग्रेस ने फासी देने की मांग की है वपीडित परिवार को एक करोड मुआफजा देने की मांग करती हुए कॉंग्रेस ने कलेक्टर कारेल के बाहर नारिबाजी कर प्रदर्शन किया इस दोरान कॉंग्रेस विधायक से सैक्रो कारकरता मौझूद रहे इससे पूर्वकल राज सैलाना कॉंग्रेस विधायक हर्श विजा गहलोत आलोड विधायक मनुद चावला शहर अध्यक्ष कारवाहक अध्यक्ष पिडित परिवार से मिलने मैडिकल कॉलेज पहुँचे थे मगर उन्हें मिलने नहीं दिया गया जिससे नाराज होकर कॉंग्रेस विधायकों ने मैडिकल कॉलेज के बाहर धरना दे दिया करता हुआ है